Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम शेयर करेंगे वाटर लेटस यानी वाटर कैबेज प्लांट, जिसकी कंडीशन कोई ख़ास अच्छी नहीं है। और ये प्लांट अभी कुछ दिन पहले ही हमने आपसे शेयर किया था जब इस प्लांट की फ्लावरिंग शेयर की थी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रिलेटेड वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि ये प्लांट हमने केवल एक छोटे से प्लांट से तैयार किया है। जो इसका एक फूल देख रहे हैं आप, इसी से ही एक प्लांट से इतने सारे प्लांट्स बनकर तैयार हो गए हैं। तो वीडियोज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। तो अभी तक हमारा प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा था, लेकिन जब से प्लांट में फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है, कुछ इस तरह से इसके फ्लावर्स होते हैं, तब से प्लांट की कंडीशन धीरे धीरे बेकार होती जा रही है। और ऐसा क्यों है और इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, आज यही बात आपसे शेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जितना बड़ा टब होता है उसके अकॉर्डिंग ही हमें प्लांट्स को रखने चाहिए, यानी कि जैसे जैसे ये मल्टीप्लाई होते रहें, ग्रोथ करते रहें, वैसे वैसे इनको जो एक्स्ट्रा प्लांट्स हैं उनको अलग करते रहें। आप किसी दूसरे पॉन्ड में यानी कि दूसरे किसी टब में आप रख सकते हैं या किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। और कुछ भी नहीं करना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा प्लांट्स को आप कंपोस्ट बिन में डाल सकते हैं, उनसे फर्टिलाइज़र ही बन जाता है और ये यूज़ हो जाएंगे इस तरह से। तो जो भी इसमें न्यू ग्रोथ हो रही है, जब इसमें जगह ही नहीं है पॉन्ड में, तो जितनी भी न्यू ग्रोथ हो रही है वो नीचे के नीचे ही रही जा रही है और उसको प्रॉपर सनलाइट नहीं मिल रही है, जिसकी वजह से वो गल जा रही है और वो फिर पानी को भी ख़राब कर सकती है। इसीलिए आपको इस बात का ध्यान रखना होगा। रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ कर चुकी हैं रूट्स, और जो इनका साइज़ है प्लांट्स का वो भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, जबकि ये एक छोटे से टब में है। तो सबसे पहले तो हमें जितनी भी इसमें एक्स्ट्रा ग्रोथ हो चुकी है उस सभी को हम रिमूव कर देंगे, प्लांट से अलग कर देंगे, क्योंकि वो वैसे भी ग्रोथ नहीं कर पा रही है, पत्तियां पीली होती जा रही हैं और प्लांट सड़ जाएंगे इस तरह से, और जिसकी वजह से पानी भी गंदा होगा, उसमें स्मेल भी आएगी और उसमें कीड़े भी पड़ सकते हैं पानी में, जो कि Mosquito Larvae हैं वो भी हो सकते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें, extra plant time to time remove करते रहें पॉन्ड में से, और जितनी भी इसमें बेकार पत्तियाँ होती रहें उनको भी हटाते रहें। तो जैसे कि इन वाटर लेटस प्लांट में फ्लावरिंग हो रही है, हमने पहले आपसे शेयर किया है कि कोई भी प्लांट है जब वो फ्लावरिंग करने लगता है तब उसकी एज पूरी होने लगती है, क्योंकि आगे जाकर फिर वो सीड्स बनाने लगते हैं। इनमें तो सीड्स नहीं दिखाई देंगे, लेकिन जैसे दूसरी वैरायटी होती है, जैसे मान लीजिए अपराजिता है या जीनिया है या टिथोनिया है, कोई भी प्लांट है, जब उस पर फ्लावरिंग होती है, फ्लावर्स आने के बाद उन्हीं फूलों से सीड्स बनते हैं, और जब सीड्स बनते हैं तो प्लांट को लगता है अब उसकी एज पूरी हो रही है, वो बूढ़ा हो रहा है, तो वो अपनी ग्रोथ कम कर देता है, पत्तियां पीली होने लगती हैं, प्लांट की कंडीशन ख़राब होने लगती है। तो कोशिश कीजिए कि जो दूसरे प्लांट्स हैं उनके फ्लावर्स जब ड्राई हो जाए उनको कट कर दीजिए, लेकिन इसमें जो फ्लावर्स हैं इतने छोटे हैं उनको आप कैसे कट करेंगे? तो इनको ठीक करना बहुत आसान है। जैसे कि अभी हमने सारे ही प्लांट्स बाहर निकाल लिए हैं, क्योंकि थोड़ी परेशानी हो रही थी एक एक करके उन्हें बाहर निकालने में। और ये जो पानी है ये गंदा नहीं है, इसमें एक लेयर हम नीचे मिट्टी की बनाकर रखते हैं, इसीलिए ये पानी मिट्टी जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इसके बारे में हमने पहले ही एक वीडियो शेयर की हुई है, वाटर प्लांट्स जो होते हैं एक्वेटिक प्लांट्स, उनको कैसे आप उसका उसमें मच्छर के लार्वा ना होने दें। उसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर चेक कीजिए। तो फिलहाल हमें करना क्या है, जैसे कि अगर आपको ये water lettuce water cabbage plant को अच्छा रखना है, हेल्दी रखना है, तो एक तो जितना बड़ा पॉन्ड है, जितना बड़ा टब है, उसके अकॉर्डिंग ही प्लांट्स को रहने दें। उस टब में एक्स्ट्रा प्लांट्स हटाते रहें टाइम टू टाइम। दूसरी बात, जो मदर प्लांट होता है वो एक बार में जाकर फिर फ्लावर्स देने लगता है और फ्लावर्स देते टाइम फिर वो अच्छी ग्रोथ नहीं करेगा और वो फिर धीरे धीरे ग्रोथ बंद कर देता है, लगभग बेकार सा ही दिखने लगता है। तो कोशिश कीजिए जितने नए प्लांट्स हैं, यानी जो न्यू बेबी प्लांट्स हैं, उनको आप पॉन्ड में रखेंगे तो वही अच्छी ग्रोथ करते जाएंगे। और अगर मदर प्लांट हेल्दी हैं तो आप उनको भी रखा रहने दें। तो इसको ठीक करते करते रात हो गई, जिसमें हमने एक्स्ट्रा प्लांट्स हटा दिए और जितनी भी बेकार येलो लीव्स थी या जो बेकार थी उनको भी हटा दिया। तो अब हमारा पॉन्ड बिल्कुल क्लीन हो चुका है और जो प्लांट्स हैं वो भी अब हेल्दी हैं। तो इसमें मदर प्लांट्स भी हैं और कुछ बेबी प्लांट्स भी हैं। अब जो मदर प्लांट्स फ्लावरिंग कर रहे हैं उनको ऐसे ही रखा रहने देंगे और जो न्यू इसमें बेबी प्लांट्स हैं वो और अच्छी ग्रोथ करेंगे। जब हमें लगेगा कि अब मदर प्लांट बेकार हो रहे हैं तो मदर प्लांट को हटा दीजिए और जो न्यू प्लांट्स हैं इसमें बेबी प्लांट्स वो अच्छी ग्रोथ कर पाएंगे। तो इस तरह से आप पॉन्ड को ठीक रख सकते हैं। Thank you.